नमस्कार मैं हूँ सुशील कुमार और आप देख रहे हैं प्रवासी एक्सप्रेस लोकडाउन चल रहा है और जिस तरह से कोरोना लगातार पैरपसार रहा था उसको देखते हुए सरकार ने लोकडाउन की पोशना की थी लेकिन इन सब के बीच जो सबसे बड़ी समस्या है व आखिर सरकार को क्या कुछ करना चाहिए था इन सभी बातों को लेकर एक के पहलू पर बात करने के लिए हमारे सांद एक कुडा पैनल मौजूद है जिसमें जो लोग जूर्र हैं सबसे पहले हम स्वागत करेंगे अधिवक्ता है धरमीर जी और जीस्टी भी देखते हैं धर अलैंकर सब्सक्राइब करेंगे वाकिन साहब आप से इस पूरी लॉकडाउन को और समस्याओं को किस रूप में आप देखते हैं देखें ये जो छोटे वेपारियों के चुकि मैं पिछले 20 साब से वेपारियों से जुड़ा हुआ हूँ और टेक्स के माध्यम से तो मैं उनका काम करता रहता हूँ इस लोगडाउन के दुरान पिछले साल भी मैंने खुद अपनी पतानी कितनी पार्टियों को बंद होते हुए देखा उनके पिजनस को और जो ये लोगडाउन है ना ये सरकार ने बिल्कुल इस बार का लोगडाउन तो बिल्कुल थर्ड कला सरीके से लगाया है कि इन्होंने करागी सुबे-सुबे दो गंटे की लिए खोलते हैं थीक है जो पहले घंटे जो पहला वी था उस में उनको खोल दिया दो गंते के लिए करा लेकिंधे थीरे थोड़ी थोड़ी को कम करना चाहिए जब केसिस कम होने लग रहे हैं तो अब इन्होंने क्या कर रहा है कि एसेंश्चिल सर्विस वालों की दुखा ने तो खुल तो खोल दी जैसे पर्टूने की हो गई और बाकि जो गार्मेंट्स वाले हो गए बिजली वाले हो गए हाड़वेर वाले हो गए अब मेरे घर की खुद की चट्वी तंकिया वह खराब पड़ी गी है अब बताओ मैं उसके लिए क्या करूं रही बात भी वैपारी को जहां तक मैं जानता हूं आज की डेट में वैपारी की बहुत बहुत ज्यादा प्रिशान है उपर से मार हो रही है जी एस्टी की भी साथ साथ जी एस्टी का भी ऐसी रेजिम लागर के रख दिया जो वैपारी आज तक उसको समझ ही नहीं पाया है और लोगडाउन लोगडाउन के अंदर तो उसकी विचारे की ऐसी कमर तूर पिछले डेड़ साल से ब्यापारी लोगडाउन की समस्य आ रही है लोग लिख रहे है सरकार के पास भी दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है सरकार साफ कहती है कि लोगों ब्यापारियों का गुस्सा हम सह लेंगे लेकिन लासों का धेड़ नहीं दे सकते तो सरकार के पास कोई है क्या आपके पास कुई ऐसा option है जिससे जीवन यापन भी होता रहा है जीवन चक्र भी चलता रहा है और व्यापारियों का नुख्षान भी नहों सर देखे अभी मैं इसी बास प्यारा था अभी आपने देखा कि इस तरीके से इस बार महामारी ने अपना रूप दिखा रहा है मैं खुद कहा रहा हूँ मैं खुद भी घर से वार निकलता हूँ जब मुझे बहुत जार जिरूरत होती है ऐसा नहीं कि आप आम जल वैसे ही घूमने लग रहा है अब पिछले साल से जाधा अवेर है पबलिक बजार के अंदर हो या शादी बया के अंदर हो कहीं पर भी है बहुत अवेर हैं तो मेरी सरकार से यही थी कि कम से कम अब थोड़ा सा ताहीं बढ़ा करके अभी दुकान दारों को खुलने का मुखा देना चीए था ना बिल्कुत बालो चार घंटी दुकान खुलती है सोनिया जी व्या पानियों की जो समस्या आप खुद कुद कुरोना पीडित रही है करोना के संघर्स की वीडियो हम सबने देखी है और दिखाई है आपके और लेकिन ब्यवशाय किस तरह से चतिग्रस्त हुआ है और इसका क्या कोई अल्टर्नीट था या है अब लोग भी समझ रहे हैं जैसे जैसे लोग अपने रिष्टदारों को अपने संबंदियों को खोरें तो उन्हें भी समझ्या आजाए और लोग्डाउन को जो है तो थोड़ा कम किया जाए तो चीजे समझ सकती है अब लोग भी समझ रहे हैं जैसे जैसे लोग अपने रिष्टदारों को अपने संबंदियों को खोरें तो उन्हें भी समझ में आ रहा है कि कैसे टैकल करना है तो हमें किस तरीके से टेक्स पे कर सकते हैं तो हमें इंकम को भी बढ़ाना जरूरत है यह गौवर्मेंट को थोड़ा सोचने के ज़रूरत है मैं समझ सकते हूं प्रॉब्लम बहुत ज्यादा है लेकिन दोनों तरफ सोचने के ज़रूरत है दानिवाल सब व्यपारियों की मुख्य समस्या क्या है और इस पूरिया लॉक्डाउन में क्या कुछ आप लोग जील रहे हैं नवश्कार जी इसले डेड़ साल से बहुत ही बुरे प्रिंटिकल कोईशन से निकल गए हैं वीच में थोड़ा सा रिवाई हुआ था ठीक हुए से थोड़ा मजबूत होने कोशिश के थी तो ये खुदरती जो है इस माहोल ने सब तोड़ दिया और लोग डाउन थोड़ा हैं जी फिर दस के बाद हमने साल रही काफ्ता बढ़ गया कोई बात नहीं है हमने सुर्थ फोन किया जैसे इनको पेमिंट के लिए रिक्वेस्ट की तो सतरा उजूर खुल जाएगा हम आशा थी आशावादी हैं और कि हमें खुल जागा तो उस साब से हम अब भी बढ़ ग अब बहुत हो जाएंगे मजबूत हो जाएंगे वह बार-बार मेला रहे हैं जी पेमिंट जमागरो पेमिंट जमा गरो और करते हैं उनको पेमिंट निदे पा रहे हैं जी कोई था जार मांग रहे हैं जो देदे वहाइज आपके वापीस राने में बढ़ा और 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 पैसे देंए पड़ेंगे पैसे हैं नी हमारे तिन में मारे तो नौर चैल होती ही उमीद होती चल ले शामगोदे देंगे जानकर ने खौन कराया, कि हम तुननी यहाज चुननी उळागा करा कि लड़की को को बढ़ झी दो पांरट की पांतो झाती है चुननी आति है तो बाभय, हम कृटनी चीर सिर्चाथ है आए रह सकते हैं जब बुरे कास्ट आता है, बजार के ऊपर कास्ट आता है, शरकार को डोनिट करते हैं, गउसाले वाले आ जाएंगे, कोई गाया जाएगा, सब पर्ची काड़ते हैं, हम किसी को मना नहीं कर सकते हैं, गली का थोड़ा सा उंचा भी आवाज बलते हैं, दुखांदर ड़ता है पीयर मुझे स्वेर नो बज़ आणरा, रापको रखांगे है तो इसलिए मुझे हमारा बाबाप कोई नहीं है, हम तो अंदर से बिल्कु तूड़ गे, हम हमारे चेरा देख़ा एगा है, हम क्या कर रहे हैं? मतलब की बिल्कुली बस हमारा मन नहीं कर रहा काम करें कैसे कर सब्सक्राइब कर दो हम आपके साथ हैं सरकार हमें थोड़ा सवायता दे थोड़ा सब्सक्राइब करें करें आपको नो से दो बेस दके दुवान खुल लेगी यह साम को एससे खुल लेगी खुल जानी चीज थी सरी के साथ आपके से आपने बड़ी सरान है कि मैं पहले प्रवर में दिखा था आपका से अपसे सरकार बढ़ाई भी करी हां जी केस में सब्सक्राइब कर ने करें हमा कि दूगान बंद रखें इसलिए हमें थोड़ा सब्सक्राइब हमारे पे हमारे जीने का दें अम बच्चे को पालेंगी आपको हमारी तरब से आप से रिप्रेस्च करें कि हमारे फोड़ी तोड़ स्थे सोनिया जी आपको नहीं ता कि सरकार लॉक्डाउन लगाने से पहले एक राय सुमारी करनी चाहिए थी और जिस तरह से चुकी एक सी जोर मैं क्लियर बता दू जो 2020 में लॉक्डाउन की गोश्टना हुई थी मार्च में उसमें कम्प्लीट शुटडाउन था लेकिन इस बार जो लॉक्डाउन है वो प है तो क्या आप को नहीं लगता कि सरकार को इस स्तिति में हम सब्व लोग उनका payments कि perfect को सब्हें यह नंदा कि सरकार में कहीं कमिक्र और उनक्रमाइन की वार्च सब्सक्रां मैं बहुत ज़्यादा प्रणा हो रही है आप मांनेंगे और ने बच्चों वेपार को भी देखा तो हमें भी आत्म चिंतनी की जरूरत है हमें अपने वेपारियों को भी देखना है लेकि अगर काम नहीं होगा ना तो सब कुछ बंद हो जाएगा सब कुछ धीरे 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 खतम होना चुड़ो हो जाएगा तो कि जब लोग आनी नहीं करेंगे तो वो सर्कल घूमे का कैसे जो स्व है क्यों तो अभी छाएगा अभी सिर्क पेशन्ट को प्रियोर्टी दे जाank बिज जरी जा एक सिर्क कुछ पेश को सिर्क आंगा थे जो जौ Guilloda black के सरकार को लगाने से पहले एक उनसे मंत्रना जरूर करना चाहिए था व्यपारियों की राय लेनी चाहिए थी इनने पेस्कांस किया था और उन्होंने कहा कि भी आपारी जो हैं दिली के वो तैयार है लोक्ट क्यों तो कुछ लोगों से जicit कि Luck शुना कर देनी चहाइए और इस स्थिती में जब mang पम्रीट कई चल ना चाहिए था या फिर कुछ टाइम कर देना चाहिए था और जब प्रशासन पुलिस तैनात है सरकार तैनात रहे तो भीर न लगने दे दुकान क्यों मनाई कि जारी है कि वहाँ भीर लगती है अगर प्रशासन चाहिए दुकंदार पर या बॉंड हो की नहीं आप भीर नहीं लगाएंगे तो निश्य तो कमपनियां खुली है जो मैनिफ्रेक्ट्रिंग यूनिट है आज भी खुली हुई है जिसके अंदर जो काम करने के लिए जा रहे हैं रही बास सदर बजार के सदर बजार जो है ना गुरगावा की धड़कन है जब तक वहां काम नहीं होगा ना समझे लो पूरे के पूरे ग जो कान पूरा बजार खुल सकता है नो से लेकर दो बज़े तक या चार बजे तक और रही बात अवेरनेस की कोरोना की मैं फिर से बड़ी बात कहा रहा हूं कि आज की डेट में आम जंता कुद अवेर है कि हमें क्या करना है लेकिन इस बात को सरकार नहीं समझ दिनी सरकार क तो देखो सरकार का टेक्स तो नहीं रुकरा अब नमबर बंद कर दिये उन्होंने और बेवजह बंद कर दिये लेकिन अब घर से बाहर नहीं जा सकते वापारी तो वह स्टार्ट भी कैसे करा है अब उसकी लगरी यह पैनल्टी और जिम्मेदार है डिपार्टमेंट लेकिन पर है की देखो हैं, कि आपनाया जा रहा है वेपारी के उपर हर से अपनाया जा प्र सरे दुख हूता है और पिछले डेड़ साल से डेड़ साल से जो अब डाउंस सल रहे हैं अभी तो स्मूथ हुआ भी नहीं था फिर से लोग डाउन लगा दिया और ने को स्टेटाजी देखो इनको पहले रोने एक अफ्ते का लगाया यह कंफरम था कि धिरे-धिरे इसका समाधान क्या है यह तो वकील लोबी एड़ोगेट लोबी होती है ना वो हर बार वैपारियों के लिए हमेशा खड़ी रही है लेकिन धारिवाल जी पे और मैं पूरी बजार की यूनिटों कहना चाहता हूं कि वैपारी है ना वास्तम में डरा हुआ है वो खुल करके सामने नहीं आता उससे जाध अब आपको क्या परिशानी है जब वैपारी खुद उठकर के नहीं आ रहा है यह हमें संजीव ने वो दिया था उसका वो ता चीफ सेकर्री था उसका उससे दिया था रही बात इसकी कि सरकार को एटलिस अल्टरनेट को कर देना चीए कि एक दिन चोड़ करके एक दिन नही है और जो कुछ आप बता रहे थे कि कितनी उल्जने हैं वैपारियों के लिए तो आप लोग आवाज क्यों नहीं बुलंद करते हैं अपने राजनितिक रसुखों का इस्तमाल क्यों नहीं करते हैं तो उमीद मिएं किसे हम करें किसको साथ लें अगर हम आवाज करेंगे नलता हुआर बिश्तमाल करते हैं यह में लने खता है जरसा हमारे स्थाघनल उप्लिट डी खालने स्क्राविटि खोलने विगर के खिर सब्स्क्रींद करते नेदेक। पाइब कर लेंगे हम खुझी कर लेंगे लड़कों तन खांथ यहाँ कर लो हमारे दूब अब भाई निकल के साथ कोई नहीं जी वोट के टैम तो सब को है याउच जालैंगे निकालेंगे अपना वह भारी तो है व्यपारी के साथ व्यपारी तो जुड़ा हुआ है सरकार व्यपारियों से और आम जनता से हैं तो आपको क्या कोई नेता आएगा तब आगे निगलोगे आपकी अलग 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 यूनियन बनी हुए सब परदान आपस में मिल करके बात करो एक दिन एक दिन आपको वह करने की जिगूरत है प्रोटेस्ट करने अगले दिन करेंगे और सरकार से का आपके आप सब्सक्राइब करो हमारे लिए कि थुड़ी बहुत टाइम दे दुकान का भी ज्यादा नहीं तो थोड़े जैसे भी आप पहरे हो उस आप सम्ट सरकार के साथ हैं हम तो बीमारी के खिलाब हैं जी हम चाते हैं हम जाते हम एक आदमी करका इसलिए मैं आप सरकार के बात कोचाओ ना कि कम से कम दो से नो से लेकर चार बेताओ तो सब को खोल लेते यह तो आप वेवापाली मिलकर के कर सकते हैं हां जी हां जी आप आप दिल्ली से हैं आप भी यूटिशन है एक है आपका बेशायरी सबसे ज़्यदा प्रभावी थे इसलिए प्रभावी थे कि यह सीजन जो चल रहा है शादियों का चल रहा है वैसे में आप लोग घर बैठे हैं क्या कुछ उमीद किया था आपने इस सीजन को लेकर चुकि पिछली साल जिस तरह से आपका सीजन बिल्कुल कंपीट एडवर्स में चला गया था खराब हो गय लेकिन हमने सोचा था कि इस साल अगर अच्छे से गया तो कम से कम अपने कम से कम टेक्स निकालेंगे अपने प्रॉडक्स की वैल्यूथ निकालेंगे कम से कम फूश्तो मैंने चोगा घर कर्चे निकालेंगे लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं हो पाया दरस सल क्या है कि मुझे लगता है लोगों को यूनिटी बनाने की ज़रूर था जिसर अगर यूनिटी बना लेते हैं तो सरकार जरूर सुनेगे हम कोई बिलत नहीं बोल बोल रहें कि आप खुछ जानते हो कि जो मिडल लोगे हैं वो ज खड़े नहीं हो भारे कोई कह रहा है कि मैं यह करूंगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा मैं बाहर निकलूंगा पता नहीं मुझे पकड़ के ना ले जाए अगर आप एक अच्छे तरीके से पैटन में आके करोगे तो मुझे लगता नहीं इतनी प्रॉब्लम होगी दरसाल ल कर रहे हैं सरकार हम से हैं हम सरकार से नहीं है हमने ही सरकार बना लिए तो जरूरत है अब थोड़ा सा अपने माइंड को स्ट्रॉंग करके आगे बढ़ने की तब इक बिजनस बच पाएगा अधरवाइस तो मुझे लगता है बहुत वाब्लम हो नहीं है क्या आपको लग र सब्सक्राइब करेंगे लेकिन हमें थोड़ा साथ तो मुझा दें ठीक है हमारे जैसे हमारे जैसे हमारे भाइयों के हैं इस बार रहत पैकेज का भी अलान था क्या इस बार भी आप लोग उमीद कर रहे हैं कि लोग डाउन में कुछ ऐसे रात पैकेज से राहा कर लेंगे अपने काम पर अपने करम पर विश्वास है जी हमें रात पैकेज से कोई मतलब नहीं है हम तो चाहते हम पर यह सरकार से रहम पर नहीं है सरकार हमें थोड़ी रहत देते वस्ते टाइम की यूंद को लिए खोलने की इसाजब देते किसां तो मिल जाएग करता है हम सब्सक्राइब कर नहीं है कि कहने वाली बात है लोग दूस्मन के निजर से देखते हैं कि लूट रहे हैं लूट नहीं रहे हैं तो पैसे मांगे विले रहे हैं इतने दे रहेंगे पिछली बार के राहत पैकेज जो डिकलेर किया था उसका मेरे को एक रूपय का भी हिसाब कहीं देदो अगर कहीं लगा हो पिछले एक साल में को आप तो दियुकता है ना रे क्योंगे पी आईल फाइल करते हैं और लेकिन वह तो फिलाल जो सोचल मीडिया के माध्यम से तो बहुत ज़्यादा करते रहते हैं अलागि मेरे को लग रहा है कि अनिविजी तो कम से कम मेरे से परेशान हो चुके हो इसे लाग यह हमें वह बता रहा हूं को मैं बलोग ना चाहिए यह बात बोल रहे हैं विल्कुल भी हमें राहार प्यकिस नहीं चाहिए हमें काम करने दो काम करने की जुरूत है सब्सक्राइब करेंगे हम इतने स्रगल करने माले आदमी है तो कांदार तो बहुत ही महनती होता है सब्सक्राइब करते हैं लेकिन हमारे थोड़ा सा हम आद जोड़ के प्रासरें करते हैं और आपके दोबारा आप हमारे अबाद पाके तक पहुंचाएं वकिल साहब हैं घ्याता है हम इनका खैर मद्धम करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और हमारे रहात पैसे की ना दे हमें कुछ भी ना दे टैक्स भी पूरा देंगे हम हर त्रह से लिखत में कोई गल्द काम नहीं कर रहें हमें कई हमें खोला दो हम आप से वक्त की माँग रहें हमारे बच्चों बनी जाएगी जिनको पेमेंट देंगे उनकी अपार्टी अच्छी में पार्टी अची ए पेमेंट डिले करते दर्सल क्या होता है, जो MIDDL GLASS FAMILY होते हैं लोग्स इज़त जो एग वत बहुत बड़ी चीज है, अच्छे तरीके सा कमानाः चाहते हैं हम खुद ही कर लेंगे हम फिर दुवारा उठ जाएंगे कबूतर के पंक बांद दिये और सरकार के रिए उड़ो यह हालाद है आपकी डेट के लिए हांजी चलो सर अब क्या करें हम तो आप से है करें आप वहारी बात आके तक ले जाओ जी वकी लोग तो आप ही कर सकते हुए हम तो बहुत आगे आगे लेकिन पता नहीं वह भी कहा है वो रखें आज बिल्कुल आप सब का बहुत-बहुत धन्यवाद आप सब लोग अपने बात रखें हम भी चाहेंगे कि सरकार जरूर यह देख रही है और सुन रही है तो उन तक हमारी अवाद जरूर पहुंचेगी और हम भी सरकार से निवेदन करेंगे कि इन व्यापारियों की सरकार जरूर सुने और 24 तारीक के बाद हलाकि जो खवर आ रही है आप लों को बता दें कि जो जानकारी हमारे पास है उसके मु यह देखते रही है प्रवाशी एपस्प्रेश नमस्कार नमस्कार